हाई गैस और वेल्कम बाक टो दी चैनल दीपच यादव एजूकेशन वेल्कम टो दी डेली हिंदू नियूज एंड एडिटोरियल एनालिसस ओफ 29 जैनवरी 2023 तो गैस आज है तारिक 29 जैनवरी 2023 और है संडे दिखेंगे आच के दा हिंदू कंप्लीट यूस पेपर को कंप्लीट यूस पेपर को इनलाइस करेंगे बट लेक्चर मागे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम तरह उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना दीपच जैदा वेजुकेशन यूपीएसी एस यू कें सी गाईज आप लोग को येवला चैनल मिल जाएगा इस पे क्लिक करना और जाकर इस चैनल को जॉइन कर लेना जॉइन करने से फाइदा क्या होगा यहां पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडियेफ मिल जाता है डेली करेंट अफ़ेर के वेडियो का पीडियेफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाता है नव बढ़ते हैं आगे आगे वड़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेशन के साथ स्टार्ट करेंगे तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है मजूली आइलेंड को काफी चर्चा में है तो उसको अच्छे से मैप में देखना जान उसके बाद आकर नीचे कॉमेंट सेक्षन में टाइप करना जिसे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाऊगे साथी साथ एक क्वेशन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रिवेस यर साल 2009 के प्रिलिम्स में पूछा गया था डेली बिसेस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रिवेस यर क्वेशन को भी सॉल्व करता है क्वेशन बहुत सिंपल सा है क्या बोलता है देखो जो अर्थ का स्ट्रक्चर है ना पृत्वी का इसको जब आप अंदर से देखोगे तो अलग-लग layers प्रेजेंट आपको देखने को मिलेंगी जैसे आपने देखा होगा crust सुना होगा mental के बारे में फिर उसके बाद में core के बारे में सुना होगा तो पूछा यह जाता है कि mental के बाद जो बिल्कुल अंधर वाली layer है कोर जिसको हम लोग बोलते हैं ये किस चीज़ से बनी हुई है ये आपको बताना है ओप्शन A, Aluminium, ओप्शन B, Chromium, ओप्शन C, Iron या फिर ओप्शन D, Silicon तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कॉमेंट सेक्शन में देना है इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैं आपको टेलिग्राम पर प्रोवाइट करवा दिया है वहाँ से भी चेक आउट कर सकते हो और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है और इस क्वेशन का जो क्वेशन आप से पूछा है आए ना इसका आंसर भी मैं आपको थोड़ी दिर में ही दे दूँगा लेकिन उससे पहले आपको बताओगा कल हमारा दहिंदू का जो वीडियो है लेकिन मतलब ईसा था कि मैं वीडियो रिकॉड करी नहीं पाया प्रबलेम यहोड़ी आजकल दहिंदू न्यूस पेपर के अंदर ही किवह बहुत लेट पब्लीच हो रहा है इवन आजड़ आप देख्पाऊगे एऺण॑' अपनी थोड़ी स़ें वेडिट बना लो और सभी के साथ में ये होगा, सभी ये प्रॉब्लम फेस करेंगे, क्योंकि दहिंदू का न्यूस पेपर बहुत लेट पबलिश हो रहा है, एविन आज भी मॉर्निंग में 6 बजे पबलिश हुआ है, बैटे बैटे न्यार करते करते देखते देखते पता ये चलता है, लेट लेट होता जा रहा है, फिर उसका 6 बजे पबलिश हो और पिछले एक सब्ता में हम देखेंगे, तो 6 बजे ही पबलिश होता हुआ नजर आ रहा है, बाकी मैं अपने कोशिश करूँगा, कुछ वेबसाइट वगरा से पढ़ने की कोशिश करूँगा, तो मेरी कोशिश यही नौमजी से पहले-पहले यहाँ पे मैं इसको अप्लोड कर दिया करूँ, रोजाना के बेसिस पर, बाकी वीडियो भले ही हमारा थोड़ा देड़ से मिले, लेकिन यहाँ पे आपको क्वालिटी कॉंटेंट मिलेगा, उस चीज की जिमेधारी मैं लेता हूँ, हैना सारी ची पर नंबर वन के अंदर, आर्ट एंड कल्चर में इसको बहुत अराम से लिंक किया जा सकता है, हुआ क्या है, देखो एक न्यूज निकल कर आती है, इस टैंपल की, यह जो टैंपल आपको दिख रहा है ना, इसका नाम है जतर देओल टैंपल, यह टैंपल 11th सेंचरी का है, शिव जी को डेडिकेट किया गए तो एक शिव मंदर है, यह शिव टैंपल है, कहा पर है वेस्ट बेंगॉल के साउथ 24 परगनास पर, ठीक है, तो पहली चीस तो लोकेशन, लोकेशन क्या है वेस्ट बेंगॉल के अंदर में, और यह कौन से टैंपल है, जतर देओल टैंप ठीक है, बहुत पुराने समय को बिलॉंग कर आप देखो, 11th century का यह टैंपल है, एक टेरा कॉर्ट टैंपल है, वेस्ट बेंगॉल के सुंदर बन वाले एरिया के अंदर यह इस्थेत है, पिछले कुछ समय से तो देखो, इस प्रकार से टैंपल बना हुआ है, लेकिन अब क हवाव के अंदर में कुछ सॉल्टीने से, यानि खारा पना है उस हवा के अंदर में, और उस हवा का जो प्राभाव है, इस टैंपल के उपर बहुत जादा पढ़ा है, एवेन आप देख पाऊगे, इस प्रकार से पढ़ाए कि इस टैंपल की जो ब्रिक्स है, जो इटे हैं वो गलने लगी हैं, वो खराब होने लगी हैं, खतम होने लगी हैं, तो ये एक सबसे बड़ा आप कह सकते हो थ्रेट है इस टैंपल को जिसके बारे में चर्चा की जा रही है, इसी वेसे यहाँ पर इसकी हैडिंग भी दी गई है, इस मंदिर की जो बाहर की इटे हैं, आउ इरोड होती जा रही हैं, और इरोड होने का पीछे का रिजन यहाँ पर है, जो यहाँ पर हवा बहे रही है, उसके अंदर खारा पना है, यानि नमकीन पना आपको देखने को मिलेगा, जो की कही ना की इस हवा को इस टैंपल को पूरी तरह से डामेज करती जा रही है, तो फिलाल यहाँ पर जो आर्केलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया है, जिसका काम है हमारे सारे के सारे मोन्यूमेंट्स को रिस्टोर करना, उनको प्रोटेक्शन देने का काम करता है, तो इन्होंने एक प्लानिंग करिए, इन्होंने यह बोला है कि हम इस टैंपल को थोड़ा बच उसको लगा दिया जाएगा, और वो जो खराब इंटे उसको निकाल लिया जाएगा, जो खतम हो चुके, जो एरिया खाली हो चुका है, वहाँ पर वो इट लगा दी जाएगी, similar size की, तो इस प्रकार से यह पर काम करके हम उस टैंपल को वापस से renovate कर सकते हैं, उस टैंपल वो निचले हिस्से पर हो रही है उपर वाले एरिया अभी भी मतलब सुरक्षित उपर वाले एरिया पर कुछ भी नहीं हुआ है लगबग 15 फीट की हाइट तक ही जो इटे है वो पूरी तरह से गल चुकी है वो बात यहां पर बताई जा रही है यह टैंपल एक ऐसे एरिया मे स्थित आपको देखने को मिलेगा जहां पर आसपास कुछ भी नहीं है लेटरली कुछ भी आपको नहीं देखने को मिलेगा जस्त थोड़ी सी दूर पर यहां पर समूर नजर आएगा वहीं से जो यह कोस्टल वेंट से वो बहती है और वहीं यहां पर अपना खारा पना ले solution यहां पर क्या भी है क्योंकि यहां पर इसका सपरस पेड़ है पेड़ की वज़े से जो हवा है ना वो सई से यहां तक पहुंच नहीं पाती यानि जो पेड़ है वो इस खारावाली हवा का एक barrier बन जाता है ऐसी हवा जिसमें नमकीन पना है उसका barrier बन जाता है इसको यहां अब देखते हैं इसको किस प्रकार से protection दी जाएगी इनकी planning वही है जो मैं आपको बताया जो पुरानी वाली जो खराब वाली breaks है उनको बदल देना नहीं से तो यह देखते हैं किस प्रकार से implement किया जाएगा यह बात क्लियर हो गई आओ थोड़ा सा temple के बारे में background information देखत होगे तो अभी भी यहाँ पर काफी सारी चीजों को लेकर clarity हमें मिली नहीं पाई है वेस्ट बेंगॉल में temple है यह है ना लेकिन आप देखोगे यहाँ पर इस temple के अंदर कोई भी बेंगॉल traditional structure नहीं follow किया गया है जो बेंगॉल temples हुआ करते थे पुरान जमाने के ancient समय के व उसी style में यह temple बना हुआ है ऐसी बात बताएगी दूसरा यह temple बहुत लंबे समय से दिखाई नहीं पड़ा था लेकिन बहुत मतलब कि इसको researches ने बहुत समय बाट ढूंडा है और इसके आसपास एरिया खाली है पूरी तरह से खाली है एरिया है वहाँ पर इस temple को कैसे बन present day पर यानि कि आज के समय पर यह temple ऐसी क्या है तो इस temple को maintain किया जा रहा है archaeological survey of India के माधियम से वही इसका ध्यान रखना है दूसरा इसके बारे में और जब बहुत सरी खोज की जाती है तो हमें यहाँ पर जग मोहन के बारे में पता चलता है गर्ब ग्रिया के बारे में पता और बहुत सारी pictures और साधी साथ में मूर्तियां देखने को मिल जाती है बहुत सारी pictures है मूर्तियां है पूरे temple के अंदर में यह भी बताया जा रहा है दूसरा इस temple के पास में एक मेला भी लगाया जाता है साधी साथ में दूसरी activities हो ती हैं जैसे कि horseries ठेके न गोडों की race वगरा भी करवाई जाती है, तो हर साल second day of besak, यानि की खास कर April के बीच के समय की बात की जा रही है जो April महीना है ना, उसके बीच के समय पर एक horse race, गोडो की race भी याँ पर करवाई जाती है, horse race यहाँ पर मंदर से start होती है, यहीं मंदर से और घुम घुमा कर यहाँ पर मंदर पर ही वो horse race अंतोती है, अब उसके बाद यहाँ पर एक मेला भी लगता है इस पूरे time period के अंदर में, जो villagers हैं, आसपास के जो गाउं के लोग हैं, वो सब इस area को visit करते हैं, गोडो की race को भी देखते हैं, दूसरी activities में आपको की जाती है, singing, dancing, जात्रा, हैना, यह सारे काम यहाँ पर किये जाते हैं, इस पूरे particular time period के अंदर में, तो यह मैंने आपको current situation प्लस यह ancient पूरा का पूरा मामला किया था, वो सब चीज़े connect करकर समझा दी हैं, आया आते हैं, अभी एक यहाँ पर आप देखोगे, तो इस प्रकार से जो देवला है ना, यह उपर वाला जो पूरा का पूरा हिस्सा है, temple का वो कहलाता है, यहना इस प्रकार से आपको उपर यह हिस्सा दिख रहा होगा इसको हम लोग बोलते हैं, रेखा देवला देवला तीन प्रकार के होता है, देखो एक तो होता है, यहाँ पर रेखा देवला, और एक प्रकार के यहाँ पर होता है, पीड़ा देवला, और एक होता है, यहाँ पर खाकरा देवला खाकरा देवला कहाँ पर होता है, जैसे आपने कालिंगा अर्किटेक्चर नहीं ओडिशा स्टाइल के अंदर में तो रेखा देवला हो गया खाकरा देवला हो गया और पीड़ा देवला हो गया तीन प्रकार के देवला होते हैं जो कि यहाँ पर इस प्रकार से टेंपल के ऊपर बनाए जाते हैं दूसरा गर्बग्रिया है, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, गर्बग्रिया क्या होता है, गर्बग्रिया है, बेसिकली आप कैसे रखतो कि मंदिर में जो बिल्कुल बीच का हैस्ता होता है, जहाँ पर जो मेन भगवान होते हैं, उनकी स्थापना की जाती है, ठीक है न पर आपको और भी structures देखने को मिलेंगे ये भी यहाँ पर Odisha का style का architecture आपको देखने को मिलेगा है ना देवला क्या होता है यह हम लोगों ने समझ लिया इस प्रकार से पूरा का पूरा जो temple है इसका architecture देखने को मिलता है तो आपसे question यहाँ पर बन सकता है इन तीन प्रकार के देवला का नाम ध्यान रखना रेखा देवला, पीड़ा देवला और दूसरा यहाँ पर खाकरा देवला ठीक है आगे आता है दोस्तो अगले news article पर आता है तो thumbnail वाले article को discuss करेंगे तो आपको पता होगा पिछले कुछ समय से लगातार 3-4 दिनों से प्रत्वी का जो inner core है न वो चर्चा में है तो हम समझेंगे क्या है ये प्रत्वी का inner core जिसने घूमना बंद कर दिया है क्योंकि रीसेंटी काफी सारी reports पब्लिश हुई है नियो जियो साइंस के अंदर भी report पब्लिश हुई देख पार हूँगे देख सारे articles यहां पर cover किया जा रहे है अर्थ inner core में have stopped turning here what it means करके यहां पर आपको financial express का देखने को मिलेगा देख सारे articles, news articles आपको यहां पर नज़र आएंगे तो आउ समझते हैं आकरकर क्या है ये पूरा का पूरा matter जब लोग बात करते हैं प्रत्वी के inner core की तो अंदर आपको काफी सारी layers नज़र आती है ये प्रत्वी का ऊपर यहां पर बाहरी layer आपको नज़र आएगा उसका inner core बिल्कुल ठोस, gold सी ball आपको यहां पर दिखाई पड़ेगी है ना ये बिल्कुल ठोस है बिल्कुल solid सी ball आपको यहां नज़र आएगी जो inner core है अब inner core भी rotate होता है इसके बारे हमारे पास मैं information पहले से है और inner core का जो rotation है ये प्रत्वी से जितने तेजी से प्रत्वी गुम रही है ना लेकिन बाद में यहां पर यह rotate होना इसकी जो speed थी वो थोड़ी सी कम हो गई थी और फिर 2009 में बताया जा रहे है कि एक समय के लिए ये जो पुरा ball है ये रुख भी गया था ठीक है ना और अभी के समय पर ये थोड़ा आप कह सकते हो कि अपना opposite side में rotate करना start कर दिया था जो next change है नहीं कि हम पिछले कुछ समय में ये देख रहे हैं कि हर बार कुछ ना कुछ बदलाव हो रहा है कितनी बार बदलाव हुआ है लगबग हर 60 से 70 साल के बीच में कुछ ना कुछ changes नजर आ रहे हैं कुछ ना कुछ यहां पर बदलाव हो रहे हैं अर्थ के inner core के अंदर कभी speed जादा तेज हो जा रहे है कभी speed कम है या फिर आपका सकते हो कभी यहां पर stop हुआ या रुख गया और कभी यहां पर यह अपनी opposite direction के अंदर घोमने लगा तो यह काफी सारे बदलाव हम लोग देख रहे हैं तो उसका कोई ऐसा impact नहीं पढ़ने वाला है ऐसा भी काफी सा reports के अंदर बताया गया है कि देखो हमेशा यहां पर यह change होता वाया है अगला बदलाव भी होने की एक संभावना है अगला जो change होगा वो 2040 में होगा 2040 में भी change होगा वो पता नहीं कैसा change होगा लेकिन 2044 में पता चलेगा तो अभी तक change होगा इतने impact पड़े नहीं है तो आने वाले समय पर भी हम लोग देख पाएंगे ज़्यादा कुछ ऐसा देखने को नहीं मिलेगा impact के ओपर ज़्यादा कुछ चीज़े बताई नहीं गई है बस खाली इतनी सी चीज़े हमें पता चली है क्योंकि obviously जो अर्थ का कॉर है इसके बारे में जानकारी लगा पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा गहराई में प्रेजेंट है कई किलो कई हजारों किलोमेटर गहराई में आपको यह देखने को मिलेगा ठीक है यहां तक हम पहुँच नहीं सकते हैं तो अलग से हम लोग यहां पे कुछ अलग तरीगे से observation करने की कोशिश करता है हाला कि अर्थ के कोर के उपर एक पिच्चर भी है दा कोर आप इस पिच्चर को जरूर देख सकते हो और देखो गया तो आपका जो टाइम वगरा है न उसको प्रॉपरली उटिलाइस कर पा होगे दा कोर पिच्चर कापी इंट्रिस्ंग पिच्चर है वहाँ पर लोग घुस आते हैं कोर तक जाते हैं उसको यह पर इनलाइस करते हैं हाला कि वह बेसिकली पूरा पिच्चर है तो onds रियल लाइफ के अदर situation अलग है पिच्चर की situation अलग होती है टो हम लोग अर्थ Oui हम आ पढ़ना होगा एक्जामनेशन के लिए आपको रोटेशन वगरा के बारे में इतनी जानकारी नहीं लिखने रखनी है क्योंकि रोटेशन की वज़ा से इनर कोर नियूज में आया है तो आपको पता हो नंची आखरकार अर्थ का इनर कोर होता क्या है मैं आपको एक पिच्चर दिखाता हूँ यह वाला पिच्चर बेस्ट है इस पिच्चर को देखोगे तो अर्थ के अंदर अलगलक लेर्स आपको देखने को मिलेंगे एक तो होता है क्रस्ट क्रस्ट मतलब बिल्कुल बहारी एरिया क्रस्ट के बाद इसके अंदर वाला यहां पर जो है एक और मोटा form में होता है ध्यान अकना यह liquid में होता है inner core आपको solid में देखने को मिलेगा ठीक है बात क्लियर हो गई आओ थोड़ी सी बात है और जानते हैं तो प्रत्वी के inner core के बारे में और भी धेर सारी information हमारे पास में आप उसको यहाँ पे go through कर सकते हो यह सब कुछ मैं PDF में provide करवा द प्लूटो जो कि एक प्लानेट था अभी प्लानेट की category में इसको नहीं रखा जाता है तो प्लूटो के size जितना आपको यह ball देखने को मिलेगा जो inner core है वो बहुत ज्यादा solid है बहुत ज्यादा ठोस आपको देखने को मिलेगा क्योंकि इसके उपर जितनी भी layers है उनका pressure पढ़ रहा है उनके weight की वे से काफी जदा यह आपको भारी देखने को मिलेगा solid देखने को मिलेगा ठोस देखने को मिलेगा हाला कि outer core से थोड़ा सा अलग होता है मैं आपको बता है जो अंदर वाला core है inner core जो है यह बहुत जदा solid होता है इसके बाहर भी एक core होता outer core वो liquid form में तो liquid form में है और अंदर वाला solid form में तो इसको काफी space मिल जाता है अराम से independently spin करने के लिए अराम से यहाँ पर वो liquid में float करता रहता है float करते करते तैयर्टी तैयर्टी तैयर्ते वो यहां पर spin करता रहता है independently अपने आप में यहां पर गूमता रहता है पात clear हुई roughly बदाया ज़रा है जहाँ पे हम रहे रहे हैं जो surface है प्रत्वी का जो सत है उससे 5000 km नीचे जाओगे अंदर जाओगे प्रत्वी के तो लगबग जो inner core है वो यहाँ पर spin करताव नजर आएगा ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है बाकी अंदर के temperature की बात करें तो लगबग 7200 से लेकर 8500 degree Fahrenheit के आसपास यानि Celsius से बात करें तो 4000 से लेकर 4700 4000 से लेकर 4700 degree Celsius के असपास आपको जो temperature है वो देखने को मिल जाएगा इस विसे हम उसको बिल्कुल hot area कहता है दूसरा अब हम लोग बात करते हैं अर्थ की बाकी layers के बारे में आपने core के बारे में तो समझ लिया उससे ऊपर कौन को सी layers आती है crust आता है और mental आता है तो mostly basalt और granite से बना हुआ है फिर बात आती है mental की तो mental यहाँ पर just crust के नीचे present है तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो mental है काफी ज़दा मोटा layer देखने को मिलेगा लगबाग 2900 km थिक layer आपको यह देखने को मिल जाएगी यह भी काफी ज़दा गरम है dense है iron है यहाँ पर iron से मिलकर बनी वी है magnesium rich solid rock देखने को मिलेंगे ठीक है iron और magnesium से बहरे वे magnesium वाले solid rock से मिलकर यहाँ पर जो mental है वो बनी वी है ठीक है बात clear हो गई फिर उसके बाद में आता है mainly हमारा core बिलकुल last वाला अंदरूनी हिस्सा जो core है वो हमारे earth के बिलकुल center में आपको देखने को मिलेगा यह दो हिस्सों से बनावा है एक यहाँ पर इसका outer core है एक inner core है मैं आपको बताया outer core liquid वाला है inner core solid वाला है ना बिलकुल goal वाला जो है वो अंदर solid में solid वाला है वो बिलकुल अंदर present है जो outer core है वो nickel से बनावा है ध्यान अकना nickel iron और molten rock से बनावा है तो आपसे सवाल बन जाए कि जो core है वो किस से बनावा है तो यहाँ पर nickel, iron, molten rock अगर यह तीनों ही चीजे option के अंदर present है तो तीनों सही है बाकि इन में से याँ पर कोई भी प्रेजेंट होगा तो ध्यान रखना वही आपका सही उतर होगा तो ऐसे UPSC ने साल 2009 में प्रशन पूछा था प्रशन याँ पर यह था कि अर्थ के प्लानिट के स्ट्रक्चर को अगर हम देखें तो प्लानिट का स्ट्रक्चर जब देखा जाता है तो मेंटल के अंदर प्रेजेंट है कोर मेंटल के नीचे कौन सी लियर है कोर और कोर किस से बनी भी आप से पूछा गया अलमुनियम, क्रोमियम, आयरेन, सिलिकॉन तो इन में से आपने कौन सा पढ़ा है तो आपको पता है iron मैंने अभी पढ़ा था, iron जो है वो सही उत्तर है, कोर किस किस से बनी चीजों सबनाव है निकल, iron और साथी साथ में molten rock, तो यहां पर nickel प्रेजेंट होता है, तो iron और nickel दोनों सही उत्तर हो जाते है लेकिन अभी के समय पर iron present है तो that is why यहाँ पर जो आपका option C है वो सही उत्तर है ठीक है बात clear हो गई तो यह था हमारा एक और news article, next article पर आता है ना दोस्तो next article पर बढ़ने से पहले make sure करना वीडियो पर जो like का button उसको press कर देना, एक छोटा सा target है हमारा 5K plus likes का जिसको आपने achieve करवाना है, ठीक है ना और करना है अभी आपने यहाँ पर इतनी बात को सुनाएं तो फटड़फट like के बटन को प्रेस कर दो अभी यवी 5000 होज जाएंगे, ठीक है साथी साथ में मेरे साथ में instagram पे connect कर सकते हो instagram पे जाना, search box में आपको यह वाला profile मिलेगा, 11000 से जादा लोग जुड़ेवे हैं, आप भी मेरे साथ में जाकर personally जुड़ सकते हो, और जो भी आपसे questions पूछे जाते हैं, ठीक है न, उनका answer दिया करो, जैसे आपसे map का question पूछा गया है, मजूली आइलेंड, उसको अच्छे से map में जरूर देखना, क्योंकि map based questions हर साल prelims के अंदर में आते हैं, तो directly आपके question वहाँ से cover हो जाएंगे, बात clear हो दिये न, चलो, next article पर आते हैं, तो front page पर एक और आपको article देखने को मिलेगा, तो अगल एक और development हुआ है, वो यहाँ पर यह है कि तो ध्यान रखना इसके बारे में, ठीक है, तो राश्रपती भवन का जो garden है, जो कि मुगल garden के नाम से जाना जाया करता था, इसका नाम कल के दिन बदल दिया गया, अमरित उदान के नाम से यहाँ पर इसका नाम रख दिया गया है, दूसरा बोला गया कि देखो, हम लोग अभी 75 यर का celebration कर रहे हैं, यानि 75 साल हो चुके हैं, देश के आजादी को हुए वे आजादी का अमरित महुसव का celebration क्या जा रहा है, तो प्रेसिडेंट आफ इंडिया नहीं हाँ पर इस चीज का एक नया सा नाम जो है वो दे दिया है, तो अब यहाँ पर वो मुगल गार्डन की जगे अमरित उदान के नाम से जाना जाएगा, इस गार्डन को अगर हम ले इस गार्डन की history देखें, तो इसका इतिहास आपको देखने को मैं लेगा, इसको design क्या गया था, admin latence के थूँ, अच्छा इसको मुगल गार्डन क्यों बोलता है, एक सेकेंड रोको, यह आपको वो गार्डन देखने को मिलेगा, इसको मुगल गार्डन क्यों जाता है, इसलिए जाता था, वैसे अब नी बोला जाएगा, क्योंकि आप देखवाओगे, सब कुछ बदल चुका है, यहाँ पर नाम जो है, एक नई नाम प्लेट लग चुकी है, अमरित उदान के नाम से, ठीक है, तो यहाँ पर यह गार्डन का टाइप है, जो मुगल है मुगलों ने बनाया नहीं है, वो मुगल गार्डन का टाइप है, एक प्रकार का, जहाँ यहाँ पर टाइप के अदर आप देखोगे, तो इस प्रकार से गार्डन के अदर बीचो बीच एक फाउंटीन नजर आएगा, काफ़ी सारे अलग लग प्रकार के वराइटीस के जो फ्लार है, जो फूल है, वो नजर आएगे, तो वो चीज़ यहाँ पर नजर आती है, तो मुगल आर्गिटेक्चर का एक प्रकार है, एक टाइप है, यह मुगल से नहीं बनाया है, लेकिन इस प्रकार का, यहाँ पर एक प्रकार देखने को मिलेगा, इसी वैसे यहाँ पर जो आर्गिटेक्चर है, जो स्टाइल है, मुगल स्टाइल का यूज किया गया है, कुछ इंग्लिश स्टाइल का भी यूज किया गया है, ऐसा बोला गया, ठीक है ना, बाकि इस गार्डन में मैं आपको बताया, कई सारे अलग-लग चीज़े नजर आएंगी, बीच में इस गार्डन के अंदर प्रेजेट है, तो इस गार्डन को डिजाइन किया था, पर्षण और मुगल स्टाइल में, इस पूरा का पुरा मुगल स्टाइल में भी नहीं है गगाडन, इसंने पर्षण और मोगल मिकसचर आपको देखने को मिलेगा, तो एड्वें लेटेंस, जिन्होंने यहाँ पर इसको डिजाइन किया था, तो बेसिकली यहाँ पर आप बोला जा रहा है, कि हम लोग, मतब उन्होंने जब इसको डिजाइन किया था, तो केवल मुगल आर्किटेक्चर का यूज नहीं है, इसमें कुछ और डिटेलिंग्स का इस्तमाल किया गया है, और साल बास साल यहाँ पर इसके अंदर हर बार कुछ ना कुछ बदलाव होते वे नज़र आएं, तो अब वो वाला आर्किटेक्चर यह रह भी नहीं गया है, जिसके बेसिस पर इसका नाम चेंज कर दिया गया है, और यहाँ पर नाम चेंज करकर मुगल गार्डन का नाम चेंज करकर अमरित उदान रख दिया गया है, ठीक है, बात क्लियर होगी, तो डिरेक्ली वन डे एक्जामनेशन में आपसे क्वेशन बन सकता है, कि मुगल गार्डन का नाम बदल करके क्या रखा गया, अमरित उदान रखा गया, आ गया आता है, अगला आर्टिकल, जी एस पेपर नमबर थरी, एन्वर्मेंट के पॉइंट एवी से काफी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है, नोबल्स हेलेन, नोबल्स हेलेन किसी का नाम नहीं है, यह एक बटरफलाई का नाम है, एक तितली का नाम है, तो एक बहुत, आपके सकते हो यूनिक प्रकार की तितली है, बहुत कमी से देखने को मिलती है, कई सारे देशों में खताम हो चुकी है, तो अरोनाचल प्रदेश की हाँ पर आप कह सकते हो कि एक नई बटरफ्लाई है यह देखने को मिल रही है अरोनाचल प्रदेश से basically पाई गई है, अरोनाचल प्रदेश में एक पार्क है जिसको हम लोग बोलते है नमधपा National Park तो इंडिया की एक नई आपके सकते हो की स्पीशी है ये जो की बहुत ज़्यदा इंपॉर्टेंट है इसका नाम मतलब नाम क्या है नाम तो मैं आपको बता है नोबल्स हेलनिस का नाम है तो स्वालर टेल बटर्फलाई ये है जो कि पिछले कुछ समय पर काफी ज़्यदा खत लेकिन पहली बार ये इंडिया के अंदर देखने को मिली थी तो पहली बार इंडिया में कहां पर देखने को मिली है अरुनाचल प्रदेश के नमधापा नेशल पार्क में ता आप से क्वेशन बन सकता है नोबल हेलन नाम की बटरफलाई कहां पर देखने को मिली थी अरु तो अरुनाचल प्रदेश के नमदापा नैशल पार्क में खासकर तीन जगा पर ये पाई गई और सेप्टमबर 2021 के अंदर ही या पर इसके बारे में सारी सारी जो इन्फरमेशन है वो हमें मिल चुकी थी पिछले कुस समय में थाइलिंड के अंदर तो चलो देखने को मिलती है कभी कभी लेकिन उसके बाद मयनमार चाइना जैसे देशों में पाई जाती थी इवेन लाउस, कैंबोडिया जैसे देशों में भी पाई जाती थी वहां से वो पूरी तरह से disappear हो चुकी है तो हमारे लिए बहुत relevant चीज है कि एक ऐसी butterfly जो की बहुत मुश्कल से देखने को मलती है वो इंडिया के अंदर देखने को मिली है या फिर पाई गई है इंडिया की एक नई butterfly की category के अंदर इसको add कर दिया या है ठीक है बात क्लियर हो गई इतना आपको समझ माई आप इसका थोड़ा सा background data समझेंगे जो की examination के अंदर help करेगा क्योंकि ये तो आपने current issue पढ़ लिया इसको static portion से link करना बहुत ज़ादा important है तो context तो आपको समझ माई गया कि हाँ जो butterfly enthusiast है कुछ लोग है इन्होंने यहाँ पर इन butterfly को record किया है Nobles Helen को record किया है नमदपा National Park के तीन जगा से ये बात मैंने आपको समझा दिया जो Nobles Helen है जो कि अभी नहीं है अब पहली बार इंडिया में देखने को मिली है अरुनाचल प्रदेश के नमदपा National Park में तो पहली चीज़ तो नमदपा National Park के बारे में location ही ध्यान रखना यही पूछा जाएगा majorly यह पूछा जाता है क्योंकि पूरे साल में धेड़ सरी locations हो जाती है तो confusion create हो जाता है तो नमदपा ध्यान अरुनाचल प्रदेश के अंदर में है ठीक है बात clear हो गई आ गया आता है यह एक ऐसा National Park है जहां पर कई सारी अलग-लग big cat की species पाई जाती है और UPSC का एक question था हो लो गिबों के बारे में तो हो लो गिबों एक basically ape की species है ape की species आपको देखने को मिलेगी यह इंडिया के अंदर पाई जाती है कौन से National Park में यह सवाल था तो यह नमदपा National Park के अंदर ही पाई जाती है हो लो गिबों ठीक है बात clear हो गई महराष्टरा तो इसका सही उतर है D. महराष्टरा ठीक है न तो ऐसे प्रश्ण भी कभी-कभी बन जाते हैं कभी-कभी बहुत सरल भी बन जाते हैं तो दिहान रखना है कुछ भी skip नहीं करना है next article पर आता है now next important article आपको पता है आज Sunday है Sunday में एडिटूरल नहीं आता है Science and Tech आता है Science के कुछ articles आता है दो articles हैं बहुत important है दूसरा एडिटूरल के जगा मारे पास में frequent ask questions के article है वो भी बहुत अच्छे article है मतलब आप कह सकते हो एडिटूरल हैं basically हमारे पास आज तो वहाँ पर हम लोग चर्चा करेंगे आगे उसके बारे मैं आपको बताऊंगा लेकिन उससे पहले आते हैं इस वाले article पर अब देखो इसके पैच्छे की एक कान ही मैं आपको बताता हूँ 26 जनवरी को मैंने ये article के basis पर एक thumbnail पर जो thumbnail वो बनाया था नर्मदा वैली में डाइनस और के अंडे और गौंसले मिले इस प्रकार का जो thumbnail वो मैंने बनाया था लेटरली यहाँ पर दो-तीन लोग आते हैं comment के अंदर और वो mention करते हैं कि सरब clickbait यूज़ करते हो बहुत ज़्यदा clickbait करते हो है ना कि लोग यहाँ पर वीडियो को click करके जो है इसके अंदर पहुंचें इस प्रकार clickbait बहुत ज़्यदा करते हो ऐसा कुछ भी नहीं था यार बिल्कुल real news थी वो कुछ भी नहीं था बिल्कुल reality थी और आज देखो न्यूसपेपर के अंदर दह हिंदू के अंदर इस आर्टिकल कवर किया गया है जो कि हमने तीन दिन पहले कवर कर लिया था 26 जनवरी को तो यह यहाँ पर बताया गया है कि 90 fossil nets जो है न यह इंडिया के सब सब बड़े डाइनसौर को बिलॉंग करते हैं यह fossil nets यहाँ पर पाए गए हैं कहाँ पर पाए गए हैं नर्मदा वैली यानि मध्या प्रतेश के अंदर में तो researchers ने uncover किया या फिर आपका सब तो discover किया है 92 nesting sites को जहाँ पर डैनसौर अंडे दिया करते थे और लगबग 256 अंडे मिले भी हैं 256 fossil eggs मिले हैं नर्मदा वैली के यह जो डैनसौर है यह cretaceous spirit को belong करता है नहीं आज से लगबग 145 से लेकर 66 million years ago तो इतना समय पुराना वो cretaceous spirit कहलाता था उस समय के यह डैनसौर हैं जिसको हम लोग बोलते हैं titanosaurus या titanosaurus और खास बात यहां पर यह कि जो अंडे पाए गए हैं इन अंडों की अलग-लग variety हैं अलग-लग variety की अंडे देखने को मिल रहे हैं उसके बाद हमारे लिए कुछ अच्छी चीज़े निकल कर आ सकती हैं मतलब हम डैनसौर के बारे में और अच्छी study कर सकते हैं इन अंडों के माध्यम से जो अंडे हम लोग को मिले हैं हम क्या करेंगे कि उसके बारे में बहुत रिशल्स हैं ऐसा अंडा भी मिला है और ऐसा पहली बार हुआ है एक यूनिक चीज़ है कि अंडे के अंडा मिला है तो इसको रिसर्च किया जाएगा दूसरा हम यहाँ पर पता लगा सकते हैं कि जो अंडे का चिलका है न उसके ओपर थोड़ी बहुत डिटलिंग्स की लिंका ली जा सकती है उसके बेसिस पर पता चल सकता है कि वो डाइनासREWर क्या खाता था कितना खाता था कितना पानी पीता था यह सारी इंफरमेशनी पता लगा जासकती है ऐसा रिसर्च असका कहना है यह जो अंडे का च्हलका है न वो तो यहाँ पर उसी ने दिया उस तो उसके basis पर हम उन सारी चीज़ों को पता लगा सकते हैं कि Titanosaurus क्या-क्या खाया करते थे तो काफी और भी सारी information हमें पता चलेगी इन अंडों के basis पर वो सब चीज़े बताई जा रही है लेकिन उससे पहले आपको पता है हमें article को examination के point of view से भी पढ़ना है तो पहली चीज़ तो आपने पढ़नी होगी Titanosaurus के बारे में Titanosaurus आखरकार क्या है क्योंकि Titanosaurus का ये अंडा है देखो दोस्त डाइनसौर की प्रजाती को ही बिलॉंग करने वाला Titanosaurus है जो ये इतना खतरनाक सा डाइनसौर आपको दिख रहा है मीजोजोईक एरा का तो मीजोजोईक एरा में तीन एरा आया करते है Tricyc, Jurassic और Cretaceous ठीक है ये तीनों पीरेड के अंदर में बहुत सारे डाइनसौर पाया जाते थे आप देख पाऊगो जैसे Tricyc time period की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे पहले जो first डाइनसौर से वो यहाँ पर देखने को मिला करते है फिर Jurassic period के अंदर में कुछ और डाइनसौर से देखने को मिले फिर उसके बाद में Cretaceous period आपको देखने को मिलेगा आज से और टाइम पहले लगबाग 145 मिलियन साल पहले 66 से लेकर 145 मिलियन साल पहले इस समय पर डाइनसौर और जदा मिला करते है यह सब डाइनसौर इस समय पर खतम हो गए है तो यह सब टाइम पिरेड आपको देखने को मिलेगा यह हमारा Geological Time Scale है बात क्लियर हो गई टाइटन और सौरस के बारे में हमें आपको बता दिया पल्स गर्दन और पूछ भी बहुत लंबी हुआ कर दिय धी बड़े साइस के यहां पर देखने को मिला करते कब से बिलोंग कर दे थे टाइम पिरेड बेड भी इन आपको बता दिया अब ये टाइटन और सारस भी सौरोपोड ग्रूप को बिलॉग करते थे सौरोपोड भी वही वाले जानवर है जिनकी गर्दन बहुत लंबी है जो उपर सर है वो छोटा सा है पैर बहुत लंबे-लंबे है और पूँच बहुत लंबी-लंबी है ठीके ना अभी आपको बताओगा सौरोपोर्ड के कुछ फॉसिल्स कुछ हड़ियां पाई गई थी मेगालिया से उसके बाद में आपे गुजरात के अंदर मद्यप्रदेश, महराष्टर, तामिलाडू के अंदर भी हम लोगों ने सौरोपोर्ड यह जो डैनासौर है, इसके कुछ हड़ियों को हम लोगों ने खो जा था, यहना इस वैसे सौरोपोर्ड चर्चा में था, बाकि इंडिया के अंदर डैनासौर्स की बात करें, तो डैनासौर्स एक्जिस्ट किया करते थे भारत के अंदर भी, लगबग ट्रैसि और यहां पर डैनासौर्स इंडिया में ही ओरिजिनेट हुआ था, इंडिया में जितने भी डैनासौर्स ओरिजिनेट हुआ है, इंडिया के डैनासौर्स जितने भी देखने को मिलेंगे, इसमें से जो सबसे बड़ी साइज वाला डैनासौर्स था, वो कौन सा था, वो था बारा पासौरस ठीक है बारा पासौरस ये जो है सबसे बड़ी साइस का डैनासौर हुआ करता था लगब बोला जा रहा है कि ये 4 मीटर उंचा और 24 मीटर लेंथ में आपको ये डैनासौर देखने को मिला करता था और जो सबसे पीछे का यहाँ पर एक था, वो मीटियोराइट का इंपक्ट था, मीटियोराइट आपको बता होगा न, अभी कुजिन पहले मैंने आपको पढ़ाया भी था अंतरिक्ष मैस्टोराइड होता है एक बड़ा सा रॉक का साइज जो है उपर अंतरिक्षे गिरा था और उसकी चक्कर में, उसके गिरने की वज़ा से जितना इंपक्ट गिरने की वैसे पढ़ा है वो बहुत जादा था, गिरते ही क्या होता है तापमान बहुत तीजी से बढ़ जाता है पूरी तरह से यहाँ पर आग लग जाती है जिसके चक्कर में यहाँ पर डैनासवर खतम हो जाता है दूसरा यहाँ पर एक इंपक्ट यह भी पढ़ता है कि जो बच जाते हैं वो भुकमरी की वैसे मर जाता है क्योंकि जब वो सबको जल गया तबहा हो गया खतम हो गया एक बहुत बड़ा चेंज हुआ क्लाइमिट के अंदर में सबको जहां पर गर्मी की वैसे खतम हो गया सूखा पड़ गया था तो जब डैनासवर को कुछ फूड मिला नहीं कुछ यहां पर उसकी वज़ा सभी मर गए ठीक है तो इसकी एक पूरी कहान ही है मैंने कई बार आपको पड़ा रहिए आपको बदाऊगा थामनेल पर लगा रखा है कभी मैं आपको फिर से बताऊँगा डीटेल से बट अभी के लिए इतना समझ लो ठीक है आए आते हैं तो दोस्त जो भी मैं आपको बैक्गराउंड डेटा बताता है चल ला हूँ प्लीज उसके ओपर ज़रूर फोकस करना क्योंकि वही है जहां से एक्जामनेशन में आपसे सवाल बनेंगे ठीक है चलो आते हैं उसके बाद में next important news आर्टिकल पर तो सेंड में मैंने बोला एडिटोरल नहीं आते हैं लेकिन frequent ask question एक आता है पूरा का पूरा पेज तो यहाँ पर क्या कहानी है आओ समझते हैं सबसे पहला आर्टिकल यह वाला है एक controversy चल लगी है जैनवरी के महिने से अब उसी को resolve करने के लिए supreme court बैठा है supreme court यहाँ पर जल्दी इस case को देखने वाला है देखो होता क्या है कि आज के समय में अगर मैं आपसे पूछू कि child marriage यानि बाल विवा क्या है तो आप कहोगे कि लड़की की जैसे यहाँ पर 18 साल minimum age है और लड़की की 21 साल minimum age है है ना जो लड़की है जो female है उसकी 18 साल minimum age और लड़के की 21 साल minimum age यानि ये सादी के लिए legal age है इस उमर में या इसके बाद शादी कर दो ठीक है नॉर्मल है इससे कम उमर में यानि 18 साल से कम उमर में शादी हो रही है, 15 में हो रही है, 14 में हो रही है, 17 में हो रही है, तो वो बाल विवा के लाएगा, सब को पता है, चलो आगया आता है, अब इसकी कहानी को आगे बढ़ाता है, अब कई सारे आपको पता है कि personal laws हैं, भारत के अंदर मे Marriage Act 1872 आपको देखने को मिलेगा Parsi Marriage and Divorce Act 1936 है Special Marriage Act 1954 है Hindu Marriage Act 1955 है इस प्रकार से कई सरे Acts आपको देखने को मिलेगे और इसी प्रकार से यहाँ पर Muslim Act भी आपको देखने को मिलेगा मतलब Muslim Personal Law आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि जो National Commission for Women है और NCPCR है यह दो बोडिस का नाम द्यानक ना National Commission for Women जो की Women की सुरक्षा के लिए काम कर रहा है दूसरा NCPCR की फुल फर्म क्या है National Commission for Protection of Child Rights जो बच्चों के हक हैं जो बच्चों के राइट्स हैं उनकी सुरक्षा करने का काम करता NCPCR यह दोनों पहुंच गए Supreme Court के अंदर Petition लेकर Supreme Court से यहाँ पर इन्होंने कहा कि अगर आप इंडिया के अंदर अलेकलिक रिलिजन के Personal Loss को देखते हो For example, इंडिया का Christian Marriage Act 1872 Parsi Marriage and Divorce Act 1936 Special Marriage Act 1954 Hindu Marriage Act 1955 यह जितने भी आपको Act दिख रहे हैं न In Act में एक चीज़ कॉमन है कॉमन यह है कि लड़की की उम्र मिनिममम 18 होनी चाहिए और लड़के की एक किस यह Legal Age है शादी की इस उम्र में यहाँ पर शादी की जा सकते है इस उम्र या इस उम्र के बाद इससे कम अगर यहाँ पर एज होगी तो वो बाल विवा कहलाएगा यह सब In Act के अंदर कॉमन है लेकिन Muslim Personal Law को जब हम लोग देखते हैं तो Muslim Personal Law के अंदर यह चीज़ नहीं है Muslim Personal Law के अंदर बोला गया है कि जब भी यहाँ पर लड़की है वो एक Puberty Age में आ जाएगी एक यह नवस्ता के अंदर में आ जाएगी या फिर आप कह सकते हो कि जब Puberty वाली Age में आईगी तो मतलब मिनिमम बोला जारा है 15 साल 15 साल की Age में यहाँ पर आप कह सकते हो कि लड़की को अलाउ किया गया है यानि कि 15 साल की उमर में शादी कर सकती है Muslim Personal Law के हिसाब से तो यहाँ पर जो यह NCPCR है न जो कि बच्चों के Rights को Protection देने का काम करता है इसने Supreme Court से यह बोला कि जब सारे के सारे आपको Personal Laws जो बाकी सारे Personal Laws जो देख रहे हैं उसमें बोला गया है कि 18 साल minimum age होनी चाहिए और खास कर जो हमारे पास में Child Marriage Act है वो भी यह बोलता है कि जो लड़की की उमर है या लड़की की उमर है वो 18 किस होनी चाहिए minimum इससे कम होगी तो बाल विवा कहला हैगा तो यहाँ पे Muslim Personal Law में आप कैसे allow कर रहे हो minimum 15 years तो minimum 15 साल में शादी को allow करना यह बिल्कुल गलत है इस चीज को बदलना चाहिए इस age को बढ़ा दिना चाहिए इसको 15 से 18 कर दिना चाहिए यह बात यहाँ पर NCPCR ने बोली है I hope आपको यहाँ पर यह clarity मिल चुकी है ठीक है तो पूरा controversy पूरा issue क्या चल रहा है यह मैंने आपको समझा दिया है Supreme Court अब इस particular matter को देख रहा है आने वले समय पर Supreme Court भी अपनी कुछ राय देगा दूसरी चीज यहाँ पर POCSO Act को भी लिया गया है Protection of Children from Sexual Offenses Act बच्चों को बचाता है Sexual Offense से तो इस Act के अंदर ही बोला या है कि देखो जो एज है न वो 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए और NCPCR ने इसी चीज का argument किया है कि जब यहाँ पर लड़की के उमर 14-15 साल हो और यहाँ पर आप शादी कर रहा हो तो कहीं न कहीं यह POCSO Act के खिलाफ जा रहा है और बाकी यहाँ पर जो इंडिया के अंदर लॉज है वो उनके सब के खिलाफ जा रहा है Child Marriage की कैटिकरी के अंदर यहा रहा है तो इसके अंदर एक बदलाव होना बहुत जादा जरूरी है ठीक है आपको matter समझ में आ गया इसका objective देखो बच्चे को क्या define किया गया है बच्चा वो है जिसके उमर 18 साल से कम है उसके साथ में कोई sexual assault, sexual harassment, pornography offense या कोई इस प्रकरक offense होता है तो उस चीच को यहाँ पर tackle किया जाएगा बच्चे को एक सुरक्षा दी जाएगी इस POCSO Act के तहत ठीक है अब बात आती है किसकी NCPCR की एक सेकेंड उख जाओ यह सब कुछ हमें discuss कर रखा है न तो इस वैसे हम इसमें ज़्यादा detail से जानी रहे हैं इसको मैं PDF के अंदर दे दूँगा यह मैंने editorial में discuss किया था आस से दो दिन पहले और आपके एक आपसे मेरा answer भी लिखा है था से दो दिन पहले याद होगा POCSO Act के ओपर आपने answer भी लिखा है ना NCPCR की बात करते हैं तो यह है National Commission for Protection of Child Right NCPCR क्या है? NCPCR एक Statuary Body है जिसको 2007 में बनाया था एक Act के माधियम से बनाये, कानून के माधियम से बनाये इसको में लोग Statuary Body बोलते हैं इसलिए तो Act कौन सा है? वो है Commission for Protection of Child Right Act 2005 इस Act के माधियम से हमने NCPCR को बनाया था NCPCR, Ministry of Women and Child Development के अंडर में आता है फिर इस particular body का काम है बच्चों के जितने भी rights है, जितने भी हक है उनकी protection देना, समीधान में काफी हक है इन फैक यहाँ पर आप देखपाऊगे UN Convention आपको देखने को मिलेगा जो कि बच्चों के rights के बारे बात करता है उन सब चीजों को implement करने का यह काम करता है प्लस बच्चों के पास में right to education है आपको बताऊगा, right to education act 2009 के तहत यहाँ पर इनका fundamental right बना दिया गया कि बच्चों को यहाँ पर पढ़ने का अधिकार है तो इस चीजों को भी यहाँ पर implement करना इसको लगू करना, सब को education प्रोवाइट करवाना आई होप आपको यह बात अच्छे से clear हो चुकी है कि POCS Act, sorry यह NCPCR क्या है प्लस NCPCR हमारे POCS Act को भी monitor करता है जो POCS Act है 2012 का इसको monitor करने का यह काम करता है बाकी यह particular issue किया है यह आप already समझ चुके हो कि क्या-क्या controversies यहाँ पर हो रही है personal laws को लेकर क्या बांग की जा रही है Supreme Court ने mention किया है अनेवले समेमर हम इस matter को देखेंगे और कुछ यहाँ पर नई चीज़े जो भी लेकर आएंगे वो सब आगे पता चल जाएगा next important news article पर आता है यहाँ पर यह वाला बहुत important article है अब कुछ लोग जब समझने बैठेंगे तो इस article में काफी सरी confusions create हो सकती है इसलिए हम वीडियो record कर रहे है कि आपको कोई भी कही पर भी confusion ना हो और बहुत अच्छे से चीज़ों को समझ में आ जाए question है how will the T1 settlement cycle impacts market आपने stock market share बजार के बारे में सुना होगा नई सुना है तो आज पता चल जाएगा तो जो share market होता है न उसके अंदर अभी तक हम लोग अलग-अलग settlements का यूज क्या कर दे अब यहाँ पे सेबी ने लागू कर दिया है T1 settlement को तो T1 settlement हमारे share market के अंदर लागू हो चुका है तो वही समझेगे T1 settlement क्या है प्लस इसका impact हमारे market के उपर क्या पड़ेगा ठीक है चलो जी अब डिसकस करते है तो 27 जनवरी को stock market जो है इंडिया के अंदर में यह T1 settlement को लागू कर चुका है इससे पहले चाइना एक देश जो कि इसको लागू कर चुका है बाकी US, Europe, Japan जैसे देश हैं जो कि अभी तक इसको लागू नहीं कर पाएं समझेंगे पहले हम लोग T1 settlement होता क्या है उससे पहले समझना होगा आपको stock market के बारे में share bazar के बारे में देखो दोस्ट जब भी हम लोग बात करते हैं stock market की तो क्या आप invest कर सकते हो बिल्कुल बहुत आराम से invest कर सकते हो stock market के अंदर में इस stock market में होता है क्या है कि आपकी जो से भी है ना security exchange board of India वो पूरे stock market को कंट्रोल कर रही होती है इसके अंदर आपके पास में BSEA, NSEA यानि कि Bombay Stock Exchange, National Stock Exchange आपके पास में काफी सारी कंपनिया है हमारी देशबर की उसके अंदर आप पैसा लगाना चाहते हो कंपनी के अंदर में तो लगा सकते हो है ना पैसा डालना चाहते हो, उस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो, बेसिकली तो कर सकते हो तो करने के लिए क्या करना पड़ता है आज कल बहुत असान हो चुका है आज से 10 साल पहले इतना असान नहीं था आजकल असान इसलिए हो चुका है क्योंकि बहुत सरे online apps आ चुके हैं है ना काफी सरे app आपको देखने हो मिलेगा Angel, Grow ऐसे बहुत सरे app हैं तो वहाँ पर आपने app डाउनलोड करके करना क्या होता है एक DMAT account उपन करना पड़ता है क्या DMAT account यहाँ से सुनना जो भी आप लोग यहाँ पर company के stocks purchase करोगे, shares purchase करोगे बेचोगे, खरीदोगे तो वो सब यहाँ पर आपके DMAT account के तहत trading की जाती है जो amount आप invest करोगे आएगा आपके पास में बेच कर वो सब आपके DMAT account के अंदर में आएगा ठीक है तो DMAT account basically stock market के अंदर में नहीं का, मालो suppose company A है आपने इसके कुछ share purchase कर लिए जो आप इसके कुछ share purchase करते हैं कुछ इसके हिस्सेदारी purchase करते हो तो यहाँ पर यह share आपके पास में आने में काफी समय लग जाता है, काफी समय ठीक है ना, और इस company के जो share जिसने बेचे होंगे, जिस इंसान ने बेचे होंगे ना, उसके पास में वो पैसा जाने में काफी समय लग जाता है, बीच में यहाँ पर ट्रेडिंग करने के बाद आपने खरीद बेच कर लिए लेकिन इसमें पैसा उसके पास में जाएगा, share आपके पास माएगा, इसमें काफी समय एविन पहले एक एक सब्था लग जाया करता था मतलब, सब कुछ होने के बावजूद भी एक एक सब्था लग जाया करता था दिरे-दिरे एक कम हुआ, अब बीच में दो-दो दिन लगा करते थे मतलब, जो recently हुआ करता था, जब stock purchase करते थे तो आप stock जब purchase करते हो, तो दो दिन में आपके, दो दिन बाद दो दिन के अंदर अंदर जो stock है, वो आपके account के अंदर आता था आपकी holdings के अंदर आता था बागी यहाँ पर क्या होजा था? कि जो आपने पैसा लगा है, वो जिसने बेचा है, शेर उसके पास में पैसा दो दिन बाद जाता था, तो दो दिन के अंदर यहाँ पर यह तो आप यहां पे व्यापार करते हो, आप आपने यहां पे stock को purchase किया, तो जब stock को purchase किया, तो एक दिन के अंदर, अंदर मामला settle हो जाएगा, जो पहले दो दिन में हो रहा था, अब वो एक दिन में निपड़ जाएगा, आपके पास stock आ जाएगा, और सामने वाले के पास में जिसने बेचा उसके पास में पैसा चले जाएगा ठीक है I hope आपको ये बात अच्छे से clear हो चुकी है है ना तो T plus one settlement क्या है जब एक एक दिन के अंदर अंदर पूरा का पूरा matter समापत हो जाए जो कि पहले ऐसा नहीं हुआ करता था इसको हम लोग बोलता है T plus one T plus two होता तो दो दिन के अंदर अंदर व्यापार settle होता है पहले हम इसी को implement किया करते थे कई सारे देश अभी भी इसी वाले procedure पर चल रहे है बट हम T plus one पर आ चुके हैं इससे पहले चाइना एक देश है जो कि T plus one पर आया है और हम भी अब T plus one पर आ चुके हैं आई होप आपको ये बात लिए रुजुकी है तो ये थे हमारे particular दो एडिटूरेल्स उसके अद में एक और आर्टिकल है चोटा सा हो इसको भी discuss कर लेते हैं आपको बताओगा एक tanker काफी चर्चा में है आर्टिकल थोड़ा चोटा सा है सारे के सारे important points आपको स्क्रीन पर नीचे की साइड में नजराएंगे context यहाँ पर यह है कि देखो रश्य यूकरेन का यूद चल रहा है कब से चल रहा है पिछले साल February में ये यूद स्टार्ट हुआ था सही बात है और अभी यहाँ पर February आने वाला है लगबं एक साल हो चुका है इस यूद को तो अभी यहाँ पर हालात ऐसे हैं कि यूकरेन भी बराबर टक कर दे रहा है यूकरेन ने भी रश्या को रोग रखा है काफी सरे areas हैं जिसको यहाँ पर रश्या ने कबजाया था उस area को यूकरेन वापस recapture कर चुका है जाके यहाँ पर यह लोग जीत पा रहा है अब Germany के उपर थोड़ा प्रेशर डाला गया कि Germany के पास में लेवपार्ट टू है टैंक है कौन सा टैंक है लेवपार्ट टू टैंक जिसकी अगर हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर पिचर देखोगे वो यही वाला टैंक है तो यह जो टैंक है न यह जर्मनी का टैंक है तो जर्मनी के उपर प्रेशर डाला जा रहा है कि यह टैंक आप यूकरेन को दो क्योंकि यह टैंक की फीचर्स दुनिया में सबसे बेस्ट फीचर्स के अंदर में आते हैं टैंकर्स के मामले में बहुत भेजरीन फीचर्स आपको यहां पर देखने को मिलेंगे तो कहीं न कहीं युकरेन इसकी मदद से रश्या को भारी भर का मनुकसान पहुचा सकता है तो जर्मनी के उपर प्रेशर है जर्मनी को यही टैंकर देने चाहिए हालकि जर्मनी अभी डिसाइड नहीं कर पाए कि वो अलाव करेगा इसको भेजेगा युकरेन में या नहीं भेजेगा इसको लेकर यहां पर जो इशू है वो लगातार चलता जा रहा है आई होप आपको क्लियर हो चुका है लेकिन एक्जामनेशन में जो सर आपसे सवाल पूशे जाएगा वो डिरेक्टली इसके बारें पूशे जाएगा आपसे पूश लिया जाएगा लेपर 2 रिसेंटी न्यूज में था क्या है यह आप लिखिया होगे एनिमल है है ना अगर इसके बारें नहीं पड़ा है तो तो ध्यान रखना यहाँ पर यह एक टैंकर है तो जर्मन मेड बैटल टैंक है यानि जर्मनी नहीं यहाँ पर इसको बनाया है खासकर जर्मनी की एक कमपनी है Cross Mafia Wegman इसके तुरू यहाँ पर इसको बनाया गया है यह जो Leopard है सबसे पहली बार बनाया गया था 1990s में West Germany Army के लिए ठीक है ना जो Soviet Union का खत रहा था यानि कि जो Cold War चल ला था शीत उदो चल रहा था उसके अंदर उस दोरान यहाँ पर सबसे पहला Leopard टैंक को बनाया गया था बाद में इसका Second Version लेकर आए Leopard 2 यहाँ पर दुनिया का एक सबसे Leading Battle Tanks के अंदर में आता है मैं आपको बताया दुनिया में जितने भी टैंकर्स है उसमें से One of the Best Tanks की कैटेगरी में आता है इसके Best Features आपको देखने को मिलेंगे और खासकर जर्मनी आर्मी इसको इस्तमाल भी करती है जर्मन आर्मी यूज़ कर रही है बहुत लंबे समय से दशकों से यहाँ पर यूज़ कर रही है इनके Military's यूज़ कर रही है European Union की Nations यूज़ कर रहे है तो इसी वज़ा से यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस टेंकर को यूकरेन के पास भी पहुँचाया जाए इस टेंकर के अपने आप में कुछ important features देखने को मिल जाते है वो features क्या है जैसे कि यहाँ पर कुछ advanced level की gun देखने को मिलेगी तोप देखने को मिलेगी है ना light machine guns देखने को मिलेगी और उस important बात यहाँ पर यह है कि इस टेंकर को एक protection दी गई यह टेंकर इतने बहुतरी तरीके से बनाएवा है कि इसके उपर mine का कोई असर नहीं पड़ेगा पता है टेंक को उड़ाना दुश्मन के टेंक को उड़ाना बहुत असान हुआ करता था कैसे आप जमीन के अदर mine बिचा दो जमीन के अदर जो गोल को लगर की mine होती है ना आपको बता होगा वो लगा दो अब जमीन में अपने mine जब लगा दिया लाइन साप लगा दो टेंक आएगा उस पर से गुजरेगा जैसे उस पर वजन पढ़ेगा माइन ब्लास्ट हो जाएगी माइन जैसी वो एक्स्प्लोड होगी वो टेंकर को उड़ा ले जाएगी साथ में तो ऐसा हुआ करता था और इसके basis पर टैंक इतने successful साबीत नहीं हो कर दे लेकिन अब टैंक ऐसे बनने लगे हैं जो उस mine को टक कर दे सके हैं उसमें से एक टैंक leopard 2 टैंक है ये anti-mine टैंक आपको देखने को मेलेगा कितनी mine आप बिचालो उसके उपर से गुजर जाएगा इस टैंक के उपर कुछ नहीं होने वाला ठीके न ये कही न कहीं एक आप कर सकते हो कि improvement हुआ है इस particular technology के अंदर में तो सवाल बन सकता है अच्छा सवाल कैसे बन सकता है for example आप देखो UPC ने 2018 में जाधा पुराना सवाल नहीं है लेकिन 2018 में पूछा गया था वाट इस थाड Terminal High Altitude Area Defense ये जो थाड है न ये कभी-कभी न्यूज में देखने को मिलता है बताओ आखरकार ये थाड क्या है option A एक Israeli radar system इंडिया का indigenous anti-missile program अमेरिका का anti-missile system या फर एक defense collaboration between Japan and South Korea तो उसका सही उत्तर है option number C अमेरिका का anti-missile system तो लेपाट टू क्या है एक अमेरिका का anti-missile system है ठीके ना बात क्लियर होगी तो ये थे आज की हमारे सारे के सारे articles अच्छा एक article यहाँ पर रह जा रहा है ये वाला हम छोड़ कर जा रहे थे कोई बात ने नजर पड़ गई है अब cover कर लेंगे बात की जारी है breast cancer के बारे में तो women के breast में जो एक cancer होता है ये कहिन है कि बहुत ज़दा problematic treatment के नाम है progesterone treatment तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जब breast cancer की surgery करवाई जाती है उस surgery से पहले यहाँ पर progesterone treatment दिया जाए यानि कि यह जो treatment है यह दिया जाए इस hormone को डाला जाए women के अंदर में तो कहीं ना कि यहाँ पर women का जो survival rate होता है जिने रहने की जिन्दा रहने की जो यहाँ पर आपके सकते हो कि एक capability, possibility है ना वो काफी बढ़ जाती है तो आपसे पूछा जा सकता है हार्बोन थरेपी के बार है हला कि इसके अदर डीटेल समझ जाओ बहुत अदर complex चीज़े हैं समझने में काफी मुश्किल हो जाएगा आपसे इतनी complexity पूछी नहीं जाती है चाहे अब कितनी पुराना paper देख लो ठीक है न तो यहाँ पे बस इतना ही ध्यानक न बात की जा रही है प्रोजेस्टिरोन treatment की जो प्रोजेस्टिरोन treatment है इसको अगर हम लोग breast cancer surgery से पहले दे दें तो इस treatment के मादम से कही न कहीं जो breast cancer का patient है वो थोड़ा लंबे समय तक survive कर सकता है वो बात बताए जा रही है दूसरा आप लोग जब breast cancer के बारे में जानने की कोशिश करोगे तो World Health Organization ने एक data published क्या है इन्होंने बताए कि देखो जो breast cancer है कहीं ना कहीं एक सबसे जादा form बतला होने वाला ये cancer है most form of cancerous situation आप देखपाऊगे breast cancer जो की सबसादा महिलाव को परिशान कर रहा है आज के समय में जो number of breast cancer है वो लगातार भारत में इंक्रीज हो रहे है और एक अंदाजा लगाया जा रहा है 2025 तक 13% तक यह breast cancer इंक्रीज हो जाएंगे यह WHO ने प्रडेक्शन क्या है breast cancer के जो incidences है वो हमारे देश में कहां कहां पर सबसे जादा हाई है तो हैदराबाद के district में आपको देखने को मिलेगा सबसे जादा हाई देखने को मिल जाता है उसके आद में NCRP 2020 ने recommendation दिया है कि breast cancer से जो भी सफर कर रहा है उसको regular screening करवानी चाहिए regular यहाँ पर उसके testing करवाए है अपने अच्छे body weight को हैनी healthy body weight को maintain करें ऐसा नाओ की मोटा पर बहुत जादा हो जाए physical activity करते रहें इससे यहाँ पर कहीं न कहीं जो survival rate वो बढ़ सकता है कहीं न कहीं यहाँ पर जो risk cancer का वो थोड़ा सा कम हो सकता है तो यह breast cancer को लेकर सारका सेरे data WHO ने provide करवाया है आते हैं हम लोग अपने prelims वाले question के उपर दिन उसके बाद में aluminum, chromium, iron, silicon तो इसका सही उतर है option number C iron ठीके ना तो iron अच्छा iron के लावा और क्या क्या है चीजे थी जिससे core बनावा है आप नीचे comment section बता सकते हो बिना वीडियो को आगे पीछे करे बताना है अगर आपने वीडियो को बिना आगे पीछे किया बताया तो कहीं ने के आप बहुत बिल्कुल concentration के साथ में सतर्कता के साथ में सुन रहे थे और ऐसा concentration बहुत ultimate level का होता है यहां पर सिर्फ एक बार पढ़ने की जरुरत होती है दूबारा देखने की जरुरत नहीं होती है अगर किसी का concentration इतना अच्छा है तो यह बात ध्यान रखना बाकी प्रिलिम्स को कोशन में आपको बताई चुका हूँ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में आज के लिए बाबाई have a nice day thank you and जैहिंद